इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूज में आप सबी का खायर मगदम है कहते हैं कि जान है तो जहान है तंदुरस्ती हजार न्यामत जिसमें का इसी मशीन है जो अल्लाह की दीवी न्यामतों के जरीए कवी वो ताकतवर बन जाती है इंसान के अंदर सोचने समझने की सलायत बक्षी है लहाजा अच्छे और सहतमंद गिजा मुलक के अफराद को तंदुरस्त बनाती है और तंदुरस्त अफराद देश और दुनिया को सहतमें बनाते है मोदी सरकार कहती है कि भारत की महीशत को पांच लाक करोड डॉलर्स की तरफ ले जाने का आजम रखती है अजम बहुत अच्छा है लेकिन क्या यह सरकार मुलक की सहत को लेकर उतनी ही संजिदा है अफराद ही किसी मुलक किसी जमात को उरूज जवाल बक्षते है अगर मुलक भर में मिलावटी खानों के जरीए से नوجवान नसल कमजोर हो रही हो मिलावटी खानों का बाजार पूरे देश में हर गली कुचे में फैला हुआ हो तो क्या खाक मुलक की महीशत लाको करोड डॉलर के मकसद को हासिल करेगी जब हर घर में खराब और मिलावटी खानों के जरीए बीमारी ने अपना डेरा डाल दिया हो मिलावटी खानों के बिल को मुझुदा हुकूमत नजर अंदाज करते दिखाई देती है पूरा मुलक मिलावट के जहर को पिए जा रहा है पर हुकुमत की खामुश की इसके गैर जम्मेदाराना रवेयों को उजागर करती है 2018-19 में खाने की चीजों के मुख्तलिफ टेस्ट किये गए जिनकी जांच की गई तकरीबन 65,000 जांच किये गए मिलावट में जबर्दस बड़ोती हुए है फुड और मेडिकल पर नजर रखने के लिए सरकार की जानिब से दफ्तर तो बनाए जाते हैं पर यहाँ दफ्तर वापसरान भी मिलावट की नजर हो जाते हैं दरासर मिलावट ड्रामों के लिए कानून भी बनाए गए आई पी सी के तहते एक लाग से दस लाग तक का जुर्माना अगर किसी की खाने की वज़े से मौत हो जाती है तो साथ साल तक की जेल भी हो सकती है पर मिलावट को मनजर आम पर लाएगा कौन खाने के चीजों में मिलावट तो हर हद दर्जा इंतहा पर पहुंची हुई है बेलगाम शहर में कई ऐसे होटल है जहां चर्बी का तेल इस्तमाल किया जाता है सड़के किनारे बेचने वाले जूस में भी केमिकल इस्तमाल किया जाता है ज्यादातर मिगदार उसी के होती ह जूट और मिलावत का तो बाजार ही गर्म हुआ है पर किसी और चीज़ का समझ में नहीं आता पर खाने की गिजा को जो इनसान जिसम को पर जिसकी में के अंदर जाता है और जिसम खोकला बना देता है कम उमर नौजवानों में दिल के दोरे यानि के हार्ट अटेक में होने वाले मौत जिस तेज रफ्तार से हो रही है एक लमाहे फिक्र है बाजार मिलावत से सजा हुआ है हल्दी में पीला रंग मिलावत जाता है मिर्च में लाल रंग मिलावत जाता है घी में डालदा यहां त अच्छे जहरी ले दूद को पीते हैं बढ़ती खतरनाख बीमारिया यसी का नतीजा है एक और रिपोर्ट में आया है कि देश के तकरीबर नागरी के एटीम जितना प्लास्टिक काड़ खाते हैं बिलगाम शहर के खासवाग शापूर इलाकों में प्लास्टिक के अंडे फर में दिनों से धुमादार बारिश हो रही है और बारिश में अंडे की फरुक्त में जबरदस इजापा होता है यहां भी खबर हासिल हुई है कि अंडे की कीमत 6-7 रुपे है जब के प्लास्टिक के अंडे 3-4 रुपे में हासिल हो रहा है अब यह जमेदारी बेलगाम ने की खबर हमारे पास हासिल है इन ही अंडों का इस्तमाल किया जाता है यहाज फास्ट फूड का जो दोर मौजुदा हालात का ट्रेंड बनता हुआ है कितना खतरनाक है इसका अंदाजा भी हम नहीं कर सकते चन्ने कुलकत्ता के बाद बेलगाम में प्लास्टिक एंडे फर ही है लहाजा सहतमंदी का खयाल रखते हुए सहतमंद गिजा खाये और अपने बच्चों को भी सहतमंद खाने खिलाने की कोशिश करें वरना बीमारी अस्पताल और मौत के दरम्यान ही जिन्दगी का सफर खत्म हो जाएगा इत्याद नियूद देखने के लिए शुक्रिया आला हाफीज कि ए सका वाइब है तुम्यान आला ही